नमस्कार, crime Tak में आपका स्वागत है। 2 जुलाई को हाथरस में दिल दहला देने वाला हादसा हुआ है। तो आइए बात करते हैं हमारे एक्सपर्ट chiraggothi जी से कि इस हादसे में अब तक क्या सामने आया है और हादसा क्या है। तो सर, अब तक की जांच में क्या सामने आया है?
देखिए, ये तो साफ है कि हादसा क्या था। 122, 121 लोगों की मौत हो गई है, अभी कुछ लोग सीरियसली इंजर्ड हैं। ये बाबा का जो मैं अपने Crime Tak के दर्शकों को बताना चाहता हूँ, ये बाबा के पास इतनी आलीशान गाड़ियाँ हैं, कमांडोज हैं, महिला ब्रिगेड है, ये इसका खर्चा कहाँ से चलता था, सोर्स ऑफ इनकम क्या थी? ये सबके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई बाबा आखिर ये कैसे सब मैनेज करता था। मैं आपको बता देता हूँ, कई सारे आश्रम में, कई सारी जगहों पर, कासगंज में, आगरा में, कानपुर में, शाहजहाँपुर में, कई सारे ये आपको बताए मैंने। इसके अलावा जो मैनपुरी का इसका एक आश्रम है जिसको बिछुआ, बिछुआ आश्रम कहते हैं, वो दरअसल एक रामकुटी ट्रस्ट है, वो चलाता है इस आश्रम को। और ये कहते हैं कि वो इस आश्रम को जो है वो, अ, अ, ये जो ज़मीन थी उसकी वो एक पर्टिकुलर एक बंदा है, उन्होंने दान दी थी, अ, विनोद नाम के बंदे ने दान दी थी। और उसके बाद ये आश्रम जो है वो चले जा रहा है, इसका खर्चा जो है वो पूरा ट्रस्ट उठाता है। यानी कि जहाँ पर भी बाबा के आश्रम है वो सारा खर्चा ट्रस्ट उठाता है। इसलिए बाबा कहता है कि मैं किसी से पैसे लेता नहीं, देता नहीं। लेकिन ये सवाल तो उठेगा ही ना कि जब आप पैसे ना लेते हो ना देते हो तो इतना बड़ा आप आलीशान, अ, ये गाड़ियाँ इतनी सारी कैसे आप मैनेज कर रहे हो, आपका जो, अ, डेली जो एक्सपेंसेस हैं वो कैसे बियर हो रहे हैं। क्योंकि हर चीज़ अगर दान की बात की जाए तो, अ, ये स्पेसिफिक होना चाहिए ना कि कितना दान आपको मिला, अ, कौन सा, अ, जो है वो आश्रम किस पर्टिकुलरली ट्रस्ट से चल रहा है और उस ट्रस्ट के पास पैसा कहाँ से आया। अ, क्योंकि जो ब-, बिछुआ आश्रम वाली बात आ रही है, बड़ी चौंकाने वाली बात है कि विनोद नाम का एक बंदा है, उसने इनको दे दी, वो पूरी लैंड दे दी। तो ये सवाल
तो क्या लगता है आपको, क्या सोर्स ऑफ इनकम हो सकता है बाबा का?
देखिए, मुझे तो यही लग रहा है कि ये एक तरह का खेल है पूरा, क्योंकि, अ, जो मेरे पास एक रिपोर्ट आई है, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ कि धर्म के नाम पर पाखंड फैला रखा है। अब ये कैसे कर रहे हैं, बाबा के पास जितने भी शहर में आश्रम है उनके अलग-अलग ट्रस्ट है। जैसे मैनपुरी में रामकुटीर आश्रम है, रामकुटीर ट्रस्ट है।
हम्म।
इसके अलावा, अ, जो दूसरे कागजों में बाबा ट्रस्ट के नाम पर ही पैसा इकट्ठा करता है और फिर आलीशान किले कोठी बनाकर जिंदगी की सारी सुविधाएं उसमें वो, अ, एंजॉय करते हैं। यानी कि होता क्या है कि ट्रस्ट जो है वो पैसा दे रहा है, दान दे रहा है और उससे बाबा जो है एक तरह से लेविश लाइफस्टाइल जी रहा है। आप देखिए गाड़ियां भी हैं तो हर चीज़ दान में आपको दी जा रही है। आप, आप, अ, और जो मुझे लगता है जो दान में दी जाती है तो, तो आप अपना पहनावा इस तरह का रखते हैं, बिल्कुल नॉर्मल साधारण। आपने घड़ियाँ पहन रखी है, महंगी घड़ियाँ हैं, आप चश्मा लगा कर बैठे हैं, आप अच्छे सूट बूट में बैठे हैं, ठीक है। आप ज्ञान की बातें कुछ लोगों के लिए कर रहे होंगे, लेकिन सच्चाई तो यही है ना कि इसके पीछे अगर इनकम की बात की जाए, अगर कोई बंदा आपको लैंड दे रहा है, ट्रस्ट चला रहा है। लेकिन एक बात इसमें बड़ी विचित्र सी है जो मुझे, अ, मतलब कई लोग कह भी रहे थे कि भाई बाबा के बारे में हम जितना भी बोले, पुलिस ने एफआईआर में उनका नाम नहीं डाला।
वही सर, सत्संग बाबा का, भक्त बाबा के, तो बाबा का नाम एफआईआर में क्यों नहीं है?
अब ये बात ऑब्वियसली भाई वो ट्रस्ट के ऊपर सारी चीज़ें कागज़ों में डाल रखी है कि भाई वो ट्रस्ट चला रहा है, और इसमें भी एक फुटेज भी सामने आई जिसमें दिखा कि बाबा एक बजकर बयालीस मिनट पर वहाँ से निकल जाते हैं और उसके बाद ये भगदड़ हुई। और ये भी साफ है कि भगदड़ क्यों हुई, कि उनकी पैरों की धूल को लोग जो है वो उसको उसका सेवन करना चाहते थे, लेकिन इस बीच जो है भगदड़ हो गई और ये सारी चीज़ें हो गई। लेकिन सवाल ये उठता है जो बहुत ही मतलब एक लॉजिकल सवाल है कि भाई एक तो इनकी सोर्स ऑफ इनकम प्लस दूसरा जैसा आपने जो जो सवाल पूछा उसको लेकर भाई अब सारी सुख सुविधाएं वो उठा रहे हैं, उनके पास कोठी है, वो महंगी घड़ी पहन रहे हैं, चश्मा लगा रहे हैं, और एक तरफ भक्ति की बात हो रही है, तो ये बड़ा कंट्रोवर्सी है दोनों चीज़ों में, बड़ी एक मेल मिलाप लग नहीं रहा।
हम्म।
और मैंने जैसे बताया कि कई लोग ऐसी बातें कर रहे हैं, कुछ लोग तो इसको वोट बैंक से भी जोड़कर देख रहे हैं, जो मुझे अभी लेटेस्ट इसमें जानकारी निकल कर आई है कि भाई ऐसा तो नहीं कि बाबा एक बहुत बड़ी समुदाय को कैटर करता है तो काइंड ऑफ सरकार इसलिए एक्शन नहीं ले रही, ये भी बातें सोशल मीडिया पर चल रही है। हालांकि इसमें कितनी सत्यता है ये बात अभी नहीं कहा, कहा जा सकता, लेकिन इस तरह की बातें ज़रूर चल रही है।
अब तक जैसे सामने आया है कि बाबा नहीं मिल रहे हैं, बाबा का कोई पता नहीं है, तो आपको क्या लगता है कि पुलिस बाबा को पूछताछ के लिए बुलाएगी?
देखिए, पूछताछ के लिए तो बुलाएगी, क्योंकि सारा मैनेजमेंट समझना है कि भाई अगर ट्रस्ट एक चलाता है तो किस तरह से चलाता है, कितने लोग उस ट्रस्ट में होते हैं, कैसे जो है लोगों को बुलाया जाता है, लोग आते हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी विचित्र है, हम चाहे जितने भी बाबाओं को गालियाँ दे दें, मुझे याद है हमने आसाराम पर बहुत सारी वीडियो बनाई, तमाम बाबा, लेकिन उनके फॉलोअर्स कम नहीं होते।
हम्म।
मतलब जो अंधभक्ति है, आप देखिए कि वो मीडिया को भी गाली देते हैं, वो कहते हैं यार ये लोग आप कुछ भी चलाइए, हमारे बाबा जी जो है ना वो ऐसे नहीं है, आप, आप उसको गलत पोर्ट्रेट कर रहे हैं। और शुरुआत में भी जब मैंने ये पूरा मामला जब आया था तो ऑब्वियसली बड़ा दुखदाई मामला था, लेकिन एक चीज़ निकल कर सामने आई कि बाबा का अगर डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट देखा जाए, ठीक है, मैनेजमेंट के पार्ट पर, प्लानिंग के पार्ट पर ये कहा जा सकता है कि वो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, लेकिन अब उन्होंने एक ट्रस्ट को सब जिम्मेदारी सौंपी हुई है, तो इसलिए वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होकर इनडायरेक्टली तो इन्वॉल्व नजर आ ही रहे हैं। हालांकि अभी तो एजेंसीज को ये तय करना है कि भाई उनका कितना रोल है, क्या है, लेकिन भीड़ कम होने का नाम नहीं ले रही। आप देखिए सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं है, आप ये देखिए कि उनके कैमरे उनके यहाँ नहीं लगे हुए, मैं देख रहा था आश्रम में कोई कैमरे ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
भाई ऐसे बाबा तो बड़े वो, वो होते हैं, कैमरे क्यों नहीं लगा रखे? आपको किसी चीज़ से डर है, इसका मतलब देर इज़ समथिंग जो आप छिपाना चाहते हैं, आपको कैमरे लगाने चाहिए। दूसरा, आ, कई सारे केसेस के इनके पता चल रहा है, एक छेड़छाड़ का मामले का पता चल रहा है कि जब ये बर्खास्त हो गए थे, हालांकि कोर्ट चले गए थे और इनकी बर्खास्तगी बहाल हो गई थी, ये बड़ा विचित्र चीज़ है। तो उस केस में अभी तक हमें कोई अपडेट ऐसा मिला नहीं कि भाई अभी वो ट्रायल पर है क्या है, क्योंकि अगर बहाली हो गई थी तो क्या इनको उस केस में बरी कर दिया था, कोर्ट ने मान लिया था कि भाई इनकी गलती नहीं है। एक केस में तो मुझे याद आ रहा है कि ये बरी हो गए थे जिसमें इन्होंने चमत्कार का एक दावा किया था, वो हुआ नहीं, लेकिन बाद में केस चला और उसमें बरी हुए। कोरोना काल में भी इनका बड़ा नाम हुआ जब इन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों को इकट्ठा कर लिया।
ये समा, तमाम चीज़ें जानने की ज़रूरत है। और एक एक बड़ा साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट भी है। एक आदमी जो पुलिस की नौकरी कर रहा है, आप सोचिए पुलिस तीन भाई तीन भाई हैं इनके शायद, अब उसमें से ये पुलिस की नौकरी कर रहे हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट में, अचानक एक दिन ऐसा आता है कि इनके ऊपर छेड़छाड़ का इल्ज़ाम लगता है और उन्होंने इन्हें एकदम ये लगता है कि नहीं भाई अब मुझे जो है अध्यात्म की तरफ जाना है, और ये अध्यात्म की तरफ चले जाते हैं।
हम्म।
बड़ी विचित्र सी बात है। और अब आप सोचिए इतने फॉलोअर्स हैं कि आ, मतलब सोशल मीडिया में तो अब पता लग रहा है बाबा कौन है, मुझे तो इससे पहले पता भी नहीं था इनका नाम, शायद आपको भी नहीं पता होगा इनका नाम।
हम्म, हम्म, नहीं।
तो अब ये ये भी एक बड़ी विचित्र बात है। लेकिन अब एक वोट बैंक भी है इसके पीछे। कुछ लोग कह रहे हैं शायद सरकार इसलिए एक्शन नहीं ले रही, हालांकि ये तो अभी ये सरकार, ये तो सोशल मीडिया की बात है, इसमें क्या
एक ऐसी भी खबर सामने आई है कि बाबा का जो घर था उसके बाहर हैंडपंप लगा रखे थे कि ये बोला था कि आप पानी पियेंगे तो आपकी सारी बीमारियां दूर हो जाएंगी, भक्त ठीक हो जाएंगे।
<laughs> हम्म।
तो इसमें क्या कहना है आपको, इतनी संख्या में लोग मर गए?
मुझे एक बात बताइए, आपके घर में कोई ऐसा शख्स है जो किसी बाबा को, भगवान को फॉलो करता हो बड़ा रिलीजियसली?
नहीं। नहीं।
रिलीजियसली नहीं करता। मेरे मेरे कई ऐसे दोस्त यार हैं, कई ऐसे मेरे दूर दराज के लोग हैं जिनसे मैं बात करता हूँ तो वो किसी ना किसी बाबा को फॉलो करते हैं। मैं उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन एक मेरे रिश्तेदार है जो एक बाबा को फॉलो करते हैं और वो बाबा एक्सपोज हो चुका है टीवी पर।
हम्म।
तो मैंने उनसे पूछा ये तो एक्सपोज हो गया है, तो उन छोड़ नहीं मीडिया वाले तो कुछ भी दिखाते हैं, ये तो ऐसा नहीं है, हमारे बाबा तो बिल्कुल ठीक है।
हम्म।
तो देखिए ये है विश्वास की बात। अब इसमें मैं तो आसाराम बापू पर रेप के इल्ज़ाम लगे, लेकिन अभी फॉलोअर्स बहुत है उनके, अभी भी आप आश्रम में चले जाओ अभी भी रोज़ भक्ति होती होगी, कीर्तन होते होंगे, तो ठीक है।
हम्म। हम्म, सही बात है।
ये बात अलग है कि कुछ आ, हो सकता है कि लोगों की कुछ कम हो गए होंगे वक्त, लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ख़त्म हो गया मामला, ऐसा नहीं है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों आप बाबा की शरण में जा रहे हैं सारे लोग? मैंने तो देखा कि कई लोगों ने सोशल मीडिया पर इनफैक्ट उन लोगों को ही दोषी करार दे दिया और उनके बारे में ही कमेंट्स किए जिन लोगों की मौत हो गई कि भाई आप इतनी भीड़ में क्यों जा रहे हो, आपको दिख नहीं रहा इतनी भीड़ हो रही थी, आप लोग क्यों ये अंधविश्वास कर रहे हो। उनका ये तो अंधविश्वास है सीधा सीधा कि आप बाबा की जो है वो चरणों के जो धूल है उसको आप चाटना चाहते हैं, खाना चाहते हैं, ताकि पानी वाली जैसे आपने बात की कि जाके पानी पी लें तो सब ठीक हो जाएगा। तो मुझे मुझे एक चीज़ ये बड़ी विचित्र लगती है कि भाई आ, क्या कुछ लोगों के हुए हैं ऐसा?
पर अजीब बात
और अगर हम ऐसी ये सवाल भी पूछेंगे ना तो बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जो आ जाएंगे जो कहेंगे हाँ मेरे साथ हुआ है। अब चाहे उनका बाय डिफॉल्ट हुआ हो, चाहे साइंटिफिक रीजन से हो गया हो या कोई और रीजन हो, लेकिन कई लोग कहते हैं कि आप मत मानो, चमत्कार तो होते हैं, चमत्कार तो होते हैं। आप देखिए ये जो बाबा बीच में बड़े फेमस हो गए हैं, मध्य प्रदेश वाले जो बाबा हैं, विनोद भाई कौन है जिनका नाम बड़े मध्य प्रदेश में बड़े फेमस है बाबा जो हनुमान जी के भक्त हैं, मुझे उनका नाम अभी याद नहीं आ रहा, मैं मैं बताऊंगा उनका नाम। तो अब वो भी बाबा हैं, उनके पीछे भी लोग दुनिया मतलब एकदम अचानक वो सोशल मीडिया के स्टार बन गए, हनुमान जी के भक्त हैं। आप नीम करोली बाबा को देखिए, मैं मैं गया नीम करोली, अभी मैं नैनीताल गया था, वहाँ मैं नीम करोली बाबा के उस आ, मैंने वहाँ दर्शन किए।
हम्म।
बहत्तर सेवेंटी टू, सेवेंटी थ्री में वो एक्सपायर हो गए थे।
हम्म।
और उसके बाद आप देखिए कि तांता लगा हुआ है लोगों का वहाँ, मतलब ऐसे लोग पागल है। मैंने पूछा कि भाई इतना क्यों भक्ति इतनी, कह रहे यहाँ विराट कोहली आए थे। मैंने कहा वेरी गुड, यहाँ तो एप्पल के सीईओ भी आए हुए हैं। तो मुझे कह रहे देखिए यहाँ जो आएगा ना उसकी मुराद हमेशा पूरी होगी।
हम्म।
तो ये जो एक, एक है ना, आ, इसको क्या बोलूँ मैं कि एक विश्वास कि ठीक होगा मेरा, और अगर कोई आदमी चला गया और ठीक हो गया, या किसी ने आपने आप मैंने आपको बोला आप वहां चले जाओ ठीक हो जाएगा, और बाय डिफॉल्ट लक से या जैसे मर्जी ठीक हो गया, तो आप कहोगे नहीं वहां बिल्कुल वहां जाके ठीक हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
और आप ये ऐसा माउथ पब्लिसिटी करोगे ना, 20 लोगों को बताओगे, 20 से वो 2000 लोगों में फैलेगी, 2000 से 2 लाख लोगों तक पहुंचेगी, और उसके बाद सारे लोग ऐसे भक्त हो जाएंगे। क्योंकि देखिए बाय डिफॉल्ट कई लोगों के काम तो हो ही जाते हैं, ऐसा नहीं है नहीं होते, लोग मेहनत भी करते हैं, किस्मत भी होती है, सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन कुछ चमत्कार भी होता है जो मुझे ऐसा लगता है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत चमत्कार हो सकता है।
हम्म।
मतलब मुझे नहीं लगता क्योंकि अ, अ, लेकिन मुझे इतना ये ज़रूर लगता है कि कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि चमत्कार होता है। क्या इस बात से आप इत्तेफाक रखते हो?
हाँ, मतलब आप ये बताइए कि अ, मतलब इस संसद मतलब देखा जाए ऐसे भी हादसे होते हैं तो ज़्यादा महिलाएं इसमें इन्वॉल्व होती हैं, तो मतलब उसका क्या हो सकता है, क्या रीज़न हो सकता है?
हम्म, हम्म। हाँ बताइए, सोचिए क्यों? क्या महिला ज़्यादा अंधविश्वासी होती है, कहना चाह रही हैं आप?
नहीं ऐसा नहीं, पर मतलब क्या रीज़न हो सकते हैं इसके?
एज अ महिला आप बताओ ना, आपको भी आपकी मम्मी, अ, या कोई इस, इस तरह के भक्ति भाव में ज़्यादा रहती होंगी, क्यों? पूछा आपने उनसे?
क्या पता शायद मैनिपुलेट करना वो भक्त मतलब हाँ शायद कि एक तरीके
उनको आसान होता है। तो आपको क्या लग रहा है उन लोगों में, महिलाओं में दिमाग नहीं होता? बहुत दिमाग होता है।
नहीं, दिमाग तो होता है, पर जब बात परिवार की आ जाती है, पर जब बात घर-वार की आ जाती है कि घर में ये ठीक हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो हो जाता है।
एक है ना, एक मुझे कहावत याद आ रही है, हारे का सहारा। जब कोई आदमी हार चुका होता है ना, तो उसको हल्का सा भी, इतना सा भी पॉजिटिव होता है ना, वो बड़ा खुश हो जाता है।
हम्म।
उसको लगता है देखिए ये चमत्कार बाबा की, ये एक साइकोलॉजिकल भी है, और कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि शायद ऐसा चमत्कार की वजह से भी होता है। तो और महिलाओं का आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि महिलाओं को क्यों इतना इंटरेस्ट रहता है। आप देखिए यहाँ भी महिलाएं महिलाएं, और यहाँ तो महिला ब्रिगेड भी बाबा ने बना रखी थी स्पेशली।
हम्म। हम्म।
तो ये जो है ये भी एक, अ, डिबेट का इशू है कि भाई ऐसा क्यों एग्जैक्टली महिलाओं को लेकर होता है। आपने बोला कि एक सॉफ्ट टारगेट होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा भी नहीं है कि महिलाओं में दिमाग नहीं होता, भाई पूरा उनको भी सब समझ है, एक एक चीज़ की समझ होती है।
हम्म।
तो, अ, इसको इस तरह भी देख-, देखा जा सकता है।
सर मेरा बस एक लास्ट सवाल आपसे कि ये जो बाबा हैं, क्या आपको लगता है कि सत्संग की आड़ में कुछ और भी चल रहा था, बाबा कुछ और भी कर रहे थे?
देखिए बाबा जब वर्ड आता है ना तो हम, हमारे मन में एक ये ख्याल ज़रूर आता है कि ये कुछ फ्रॉड होगा, और ऐसा होता भी है बहुत सारे केस में।
हम्म।
इसमें देखिए अब 6 केसेस हैं, हालांकि इसमें मुझे एक चीज़ बड़ी शॉकिंग और बड़ी, अ, एलिमेंट लग रही है कि बाबा के खिलाफ कोई हीनियस केस अभी तक सामने नहीं आया, कोई ऐसा मामला नहीं आया।
हम्म।
देखिए छेड़छाड़ है ज़रूर, लेकिन इससे हीनियस यानी रेप का कोई ऐसा इल्ज़ाम या फिर कोई मर्डर का इल्ज़ाम नहीं, तो बाबाओं पर यूजुअली ये चीज़ें होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
राम रहीम पर भी थी, आसाराम पर भी थी, लेकिन इस बाबा पर ये नहीं आया अभी तक।
हम्म। हम्म।
तो अब है नहीं या मैनिपुलेट हो गया या कभी कोई ऐसा केस सामने किसी ने हिम्मत नहीं करी किसी महिला ने करने की, ये तो that is a matter of investigation. लेकिन अब, अब इसमें वही कहा जा सकता है कि भाई ये तो जांच होगी, उसके बाद ही बहुत सारी स्थिति साफ होगी। लेकिन सीसीटीवी का नहीं होना, दान दक्षिणा इतने लेवल पर आ रही है आपकी, और बाबा की साइकोलॉजी को भी डिस्कस करने की जरूरत है। अचानक 18 साल की नौकरी आप कर रहे हैं पुलिस की, और अचानक आपने एक दिन कहा नहीं मुझे अध्यात्म की तरफ जाना है, तो मतलब या तो आपने पता नहीं कौन सा आपको ब्रह्म ज्ञान हो गया, और कौन सा ब्रह्म ज्ञान दे रहे हैं और कौन सा ब्रह्म ज्ञान लोग ले रहे हैं।
हम्म। ले भी रहे हैं।
आप सोचो 2 लाख लोग बैठा है वहां, और वो 2 लाख लोग बैठा है जो सोशल मीडिया पर नहीं है।
वही। हम्म।
मतलब अगर सोशल मीडिया का प्रचार बाबा ने शुरू कर दिया तो पता नहीं क्या होगा।
कितनी भीड़ आ जाएगी।
और वो बाबा का मुझे नाम याद आ गया, हनुमान जी वाले थे धीरेन्द्र जो बाबा हैं, उनकी मैं बात कर रहा था। तो कहने का मतलब आप सोचिए कि मतलब ये एक तरह से विश्वास का गेम है। एक, एक तरह से कुछ लोग इसको अंधविश्वास कह, कह सकते हैं, कुछ लोग इसको विश्वास से जोड़ते हैं, कुछ लोग कहते हैं चमत्कार होते हैं, और कुछ लोग हमारे जैसे कहते हैं कोई चमत्कार नहीं होता। तो ये अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग हैं, लेकिन बहुत सारे लोग अटैच हैं। ये एक बड़ी शॉकिंग एलिमेंट है।
तो ये थे हमारे साथ chiraggothi जी, हमारे एक्सपर्ट। Crime Tak में आपका बने रहने के लिए धन्यवाद।